गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम अपने कक्षा ग्यारह के काव्य खंड से पहला पाठ पढ़ेंगे जो कि है कबीर। इसमें हम कबीर जी के पदों को पढ़ेंगे। थोड़ा सा कवि के बारे में जान लेते हैं। वैसे तो कबीरदास जी को हम पिछली कक्षाओं में भी पढ़ चुके हैं, लेकिन किसी भी पाठ को पढ़ने से पहले कवि परिचय ज़रूरी होता है, इसलिए एक बार फिर से हम इसे पढ़ते हैं। कबीरदास जी का जन्म सन 1938 में वाराणसी के पास लहरतारा, जो कि उत्तर प्रदेश में है, वहाँ पर हुआ था। इनकी रचनाएं हैं बीजक, जिसमें साखी, शबद एवं रमैनी संकलित है। इनकी मृत्यु देख लीजिए, सन 1518 ईस्वी में बस्ती के निकट मगहर, यह भी स्थान उत्तर प्रदेश में ही है, वहाँ पर हुई थी। कबीरदास जी भक्ति काल की निर्गुण धारा अर्थात ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। वे अपनी बात को साफ एवं दो टूक शब्दों में प्रभावी ढंग से कह देने के हिमायती थे। बन पड़े तो सीधे सीधे, नहीं तो दरेरा द। इसलिए कबीर जी को हजारी प्रसाद द्विवेदी ने वाणी का डिटेक्टर कहा है। तो इस तरह हमने कबीरदास जी के बारे में जाना। अब आइए उनका पहला पद पढ़ते हैं। हम तो एक एक करि जाना, दोई कहे तीन्ही को, दो जग तीन जिन नाहिन पहिचाना। एकै पवन एक ही पानी, एकै ज्योति समाना, एकै खाक गढ़े सब भांडे, एकै कोहरा साना। जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे अग्नि न काटे कोई। सब घटि अंतरि तू ही व्यापक, धरै स्वरूपै सोई। माया देखि के जगत लुभाना, काहे रे नर गरबाना। निर्भय भया कछु नहीं व्यापै, कहे कबीर दीवाना। आइए पहले शब्दार्थ देख लेते हैं। एक माने होता है परमात्मा, अर्थात परमात्मा को ही एक कहा गया है। दो ही माने दो है यहाँ पर। तीन ही मतलब उनको, दो जग मतलब नरक, नाहिन मतलब नहीं।
समाना मतलब व्याप्त, खाक माने मिट्टी, गढ़े मतलब रचे या बनाए, भाड़े मतलब बर्तन, कोहरा कुम्हार, साना मतलब मिलाया, बाढ़ी यानी बढ़ई, काष्ठ यानी लकड़ी, घटी घड़ा या हृदय भी होगा, अंतरी मतलब भीतर, धरे यानी रखे, स्वरूप मतलब स्वरूप, सोई यानी वही, लुभाना मतलब लुब्ध हो गया, गर्भानाम गर्व करता है, निर्भय भया अर्थात निडर हुआ। आपको इसके बारे में बता दूं तो इस पद में कबीरदास जी ने जगत को और ब्रह्म को दो अलग-अलग अस्तित्व न मानकर उन्हें एक ही परम तत्व माना है। इसी के बारे में यहाँ पर उन्होंने बात की है कि संसार के समस्त रूपों में उसके केवल एक ही, उसकी जो एक ही सत्ता है वही विद्यमान है। अब इसकी व्याख्या देख लीजिए। हम तो एक एक करी जाना, यानी हम तो उस एक परमात्मा को ही जानते हैं, यानी एक परमात्मा है और उसी एक परमात्मा को ही जानते हैं और मानते हैं। जो लोग दो ही कहे तीन ही जो को, दो जग जिन नाहिन पहचाना। जो लोग उस परम तत्व को आत्मा, परमात्मा, जीव ब्रह्मा आदि अलग अस्तित्व मानते हैं, लिखा है ना, कोई कहे तीन ही को दो जग, यानी जगत में जो उन्हें दो अलग-अलग तत्व अर्थात आत्मा परमात्मा या जीव या ब्रह्म, इस तरह के दो अलग-अलग अस्तित्व मानते हैं, वास्तव में उन्होंने उस परमात्मा को पहचाना ही नहीं है। जिन नाहिन पहचाना अर्थात पहचाना ही नहीं है। उनके लिए क्या है, संसार एक नरक की तरह है। आगे देखिए, एक पवन एक ही पानी एक ज्योति समाना। अच्छा, वो ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि वे अज्ञान हैं। एक पवन एक ही पानी एक ज्योति समाना है, यानी पूरी सृष्टि में एक पवन है, जल भी एक है और उसी की, उसी एक ही परमात्मा की ज्योति चारों ओर फैली हुई है, या ये कह लीजिए कि संसार में समस्त ओर व्याप्त है। आगे देखिए, एक खाक गढ़े सब भांडे एक कोहरा साना। सभी का निर्माण एक ही मिट्टी से हुआ है तथा उसे एक ही कुम्हार ने बनाया है। अर्थात सभी मनुष्यों का निर्माण जल, नभ, अग्नि आदि पांच तत्वों से हुआ है और उन सबका जो निर्माता है वह भी एक है। कौन? अर्थात वह परमात्मा ही है। आगे देखिए, जैसे बढ़ई लकड़ी को तो काट सकता है, किंतु उससे या उसमें निहित अग्नि को काट नहीं सकता। ये लाइन लिखी है ना, जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, अग्नि न काटे कोई। यानी बढ़ई क्या है, लकड़ी को तो काट सकता है लेकिन उसमें लगी अग्नि को काट नहीं सकता। उसी तरह मनुष्य का जो शरीर है वह भी नश्वर है, किंतु उसमें निहित जो आत्मा है वह अमर है और अकाट्य है। सब घटी अंतर ही तू ही व्यापक, धरै स्वरूपै सोए। हे परमात्मा, सभी प्राणियों में तू ही व्याप्त है, तूने ही विभिन्न रूप स्वरूप धारण किए हुए हैं। माया देखी के जगत लुभाना, काहे रे नर गर्भाना। अब यहाँ पर कबीरदास जी मनुष्य को संबोधित करते हुए कह रहे हैं, हे मनुष्य, संसार के मायामयी रूप को देखकर यह सारा संसार लुब्ध हो गया है, भला तू इस झूठी माया पर गर्व क्यों करता है। निर्भय भया कछु नहीं व्यापे, कहे कबीर दीवाना। प्रभु प्रेम के दीवाने कबीरदास जी कहते हैं, जो लोग माया मोह से मुक्त हो जाते हैं वे निर्भय होते हैं, उन्हें किसी भी प्रकार का कोई भय नहीं व्यापता है, अर्थात उनके अंदर कोई भी डर नहीं रहता, उन्हें किसी प्रकार का डर नहीं लगता है। अब इसमें देखिए, आपको थोड़ा सा विशेष बता दूं, अर्थात इसका काव्यगत सौंदर्य, तो इसमें यमक अलंकार है। एक एक का मतलब अर्थात एक एक दो बार आया है, तो यहाँ पर यमक अलंकार है। एक का मतलब है परमात्मा और एक एक का मतलब क्या है, आप एक अर्थात संख्या के बारे में बात हो रही है। पूरा पद गेयात्मक है और संगीतात्मक है। संबोधन शैली होने के कारण यहाँ पर सजीवता आ गई है। कहीं कहीं पर अनुप्रास की छटा भी दिखाई देती है, यानी अनुप्रास अलंकार भी विद्यमान है। आइए अब अपना दूसरा पद पढ़ते हैं। संतो देखत जग बौराना, साच कहो तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। नेमी देखा धर्मी देखा, प्रात करे अनसाना। आतम मारि पाखानहि पूजै, उनमें कछु नहीं ज्ञाना। बहुतक देखा पीर औलिया, पढ़ै कितैब कुराना। कै मुरीद तदबीर बतावे, उनमें कह उहें जो ज्ञाना। आसन मारि डिंभ धरि बैठे, मन में बहुत गुमाना। पीपर पाथर पूजन लागे, तीरथ गर्व भुलाना। टोपी पहिरे माला पहिरे, छाप तिलक अनुमाना। अब इसका शब्दार्थ देख लीजिए। बौराना का मतलब होता है पागल हो गया। धावे का मतलब दौड़ना। पतियाना अर्थात विश्वास करना। नेमी यानी नियमों को पालन करने वाला, यानी नियमों का पालन करने वाला। धर्मी अर्थात धर्म का ढोंग करने वाला। असनाना मतलब स्नान करना अर्थात नहाना। पखाना ही मतलब पत्थरों को। बहुतक यानी बहुत से। पीर औलिया अर्थात धर्म गुरु या संत ज्ञानी जो होते हैं, जो धर्म को मानने वाले होते हैं, उनकी बात हो रही है। कितेब मतलब ग्रंथ। मुरीद का मतलब होता है शिष्य। तदबीर अर्थात उपाय। आसन मारी अर्थात ध्यान की मुद्रा में बैठना या समाधि लेना। डिंभ का मतलब होता है डिंभ धरी अर्थात दंभ करके अर्थात आडंबर करके। गुमाना अर्थात अहंकार। आगे देखिए, संतो देखत जग बौराना। अब यहाँ पर जो कबीरदास जी हैं, उन्होंने जो ऐसे लोग होते हैं जो केवल ढोंगी होते हैं, पाखंडी होते हैं, केवल धर्म का दिखावा करते हैं, ऐसे ढोंगियों पर व्यंग करते हुए, उनके पाखंड का खंडन करते हुए उन पर कटाक्ष किया है। वो बोलते हैं, संतो देखत जग बौराना। हे साधको देखो, सारा जग यानी जगत संसार पागल हो गया है। यदि उनके सामने सच्ची बात कही जाए, साच कहो तो मारन धावे, अर्थात यदि उनके सामने सच्ची बात कही जाए तो वे मारने के लिए दौड़ते हैं, नाराज होकर मारने के लिए दौड़ते हैं। झूठे जग पतियाना, पतियाना माने मैं बताया आपको विश्वास करना, और अगर असत्य बात कही जाए तो वह उस पर विश्वास करते हैं। नेमी देखा धर्मी देखा। अब यहाँ पर कबीरदास जी कहते हैं कि मैंने, मुझे नियम, धर्म, दिनचर्या आदि का कठोरता से पालन करने वाले बहुत से संत मिले। वे प्रायः प्रातः करे स्नान, अर्थात वो क्या करते हैं, सुबह उठ करके स्वयं को शुद्ध करने के लिए स्नान करते हैं।
आत्म मारी पखा नहीं पूछे। अच्छा देखिए, वो नहाते क्यों हैं? ताकि वो अपनी जो गंदगी है उसे दूर कर सके, लेकिन अंदर की जो गंदगी है उसे नहीं दूर कर पाते। आगे देखिए, आत्म मारी पखा नहीं पूजे, उन्होंने अपने भीतर छिपे परमात्मा को छोड़कर जो व्यर्थ के नियमों व्रतों में उलझता है और पत्थरों की पूजा करता है, उसका ज्ञान थोथा और निस्सार है, यानी कि उसका जो ज्ञान है वह खोखला है। लिखा है आत्म मारी पखा नहीं पूजे, यानी आत्मा, जो आत्मा अर्थात हमारे अंदर परमात्मा है, उसको उसको ना पहचान कर, उसकी पूजा ना करके लोग क्या करते हैं, पत्थरों की पूजा करते हैं। उनमें कछु नहीं ज्ञान, अर्थात उनमें कोई ज्ञान नहीं होता, उनका ज्ञान खोखला होता है। बहुतक देखा पीर पौलिया। अब उन्होंने हिंदू मुसलमानों को आड़े लेते हुए बोला है कि मैंने बहुत से पीर पैगंबर को देखा है जो अपने शिष्यों को धार्मिक ग्रंथ अर्थात या कह लीजिए कुरान, रामायण इत्यादि पढ़ाते हैं, समझाते हैं और स्वयं भी पढ़ते हैं। लिखा पढ़े किताब कुराना, यानी उन्हें धार्मिक ग्रंथ कुरान इत्यादि पढ़ाते हैं। कै मुरीद तदबीर बतावे, उनमें उन्हें जो ज्ञाना। आगे देखिए, वे उन्हें अपना शिष्य बनाकर उन्हें तरह तरह के उपाय बताते हैं। वास्तव में जो ऐसे पाखंडी होते हैं, ऐसे जो लोग होते हैं, उन्होंने खुदा को, ईश्वर को जाना ही नहीं है। जो साधक समाधि की मुद्रा में आसन लगाए बैठा है और जिसे साधक होने का मन में अहंकार है, जो पीपल के वृक्ष और पत्थर की मूर्तियों की पूजा कर रहा है, तीर्थ और व्रतों का पालन कर रहा है, वह सब छल और भुलावा है। साधना के नाम पर यह भटकाव है, यानी भटक भटकना है। टोपी पहिरे माला पहिरे छाप तिलक अनुमाना, अर्थात उनके गले में पड़ी हुई माला, टोपी, तिलक, छाप आदि को देखकर उनके इस पाखंड का अनुमान भली भांति लगाया जा सकता है। देखिए लाइन लिखी थी ना, आसन मारी डिम्ब धरी बैठे मन में बहुत गुमाना। आसन मार करके वो क्या करते हैं, पीपल के पेड़ के नीचे बैठते हैं, पत्थर इत्यादि पूजते हैं, तीर्थ इत्यादि करके वह खुद को गौरवान्वित महसूस करते हैं। लेकिन यह सब क्या है, एक पाखंड है। और उनका जो पाखंड है वो किस बात से पता चल सकता है, उन्होंने गले में टो मतलब सर पर टोपी पहनी है, गले में माला पहनी है, लंबा सा तिलक लगा रखा है, तो यह सब उनकी पाखंडता का प्रतीक है। आगे देखिए।
साखी सबदहि गावत भूले, आतम खबरी न जाना। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुर्क कहे रहीमाना। आपस में दोरु लरी लरी मुए, मर्म न कहू जाना। घर घर मंतर देत फिरत हैं, महिमा के अभिमाना। गुरु के सहित सिख सब बूढ़े, अंत काल सब पछताना। कहे कबीर सुनो हे साधो, ई सब भर्म भुलाना। केतिक कहा कहाँ नहीं माने, सहजे सहज समाना। शब्दार्थ देख लीजिए इसका पहले। आत्म खबरी माने होता है आत्मा का ज्ञान, और साखी यानी दोहा, शब्द यानी शब्द को अर्थात शब्द को या कह लीजिए पद को, और आत्म खबरी मैंने बताया ही आपको आत्मा का ज्ञान। मोहि मतलब मुझे, तुर्क माने मुसलमान, रहीमाना अर्थात रहम करने वाला अर्थात दयालु, लरी लरी मुए अर्थात लड़ लड़ कर मर गए, मर्म यानी भेद या रहस्य, काहू मतलब किसी ने, मंत्र अर्थात कोई गुप्त शब्द, महिमा उच्चता या श्रेष्ठता, अभिमाना अर्थात अब अहंकार के कारण, सिख यानी शिष्य, बूढ़े यानी डूबे, अंतकाल अर्थात अंतिम समय, भ्रम का मतलब भ्रम या लिखा है तो भ्रम का मतलब भ्रम, केतिक कहो यानी कहाँ तक कहूँ, सहज यानी सहज रूप से, सहज ईश्वर यानी ईश्वर, सहज माने ईश्वर, समाना यानी लीन होना। अब यहाँ देखिए वो क्या बोल रहे हैं, साखी शब्द ही गावत भूले। वे लोग, कबीरदास जी कहते हैं, वे लोग प्रभु का ज्ञान देने के लिए साखी और शब्द गाते फिरते हैं, किंतु वास्तव में उन्हें स्वयं परमात्मा का जो तत्व है उसका ज्ञान ही नहीं है। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, हिंदू कहता है मुझे राम प्रिय है। तुर्क कहे रहीमाना यानी मुसलमान रहमान को मानता है। इस प्रकार राम और रहीम के नाम पर हिंदू और मुसलमान दोनों क्या करते हैं, आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं। आपस में दो लड़ी लड़ी मुए मर्म न काहू जाना, दोनों क्या करते हैं, आपस में इसी बात पर लड़ते रहते हैं। लेकिन सत्य यह है कि ईश्वर को ना आज तक हिंदू ने समझा है ना मुसलमान ने। और ऐसे लोग क्या होते हैं, मूर्ख और अज्ञानी होते हैं। आगे देखिए, घर घर मंत्र देत फिरत हैं महिमा के अभिमाना। ऐसे पाखंडी लोग घर घर जाकर लोगों को गुरु मंत्र बांट रहे हैं और यह सब करके अपनी ही महिमा को बढ़ाने में लगे हुए हैं। ऐसे जो गुरु होते हैं, ऐसे जो लोग होते हैं, ऐसे पाखंडी होते हैं, वे सिर्फ अभिमानी हैं।
गुरु के सहित सिख सब बूढ़े, अंतकाल पछिदाना। ऐसे पाखंडी गुरु अपने अज्ञानी शिष्यों सहित भवसागर में डूब जाएंगे। परम ब्रह्म के बिना उन्हें अंत में पछताना पड़ेगा, यानी अंतकाल में ये दोनों ही पछताएंगे, गुरु और शिष्य दोनों ही। आगे देखिए, कहे कबीर सुनो है संतो, ई सब भर्म भुलाना। कबीरदास जी कहते हैं, हे संतो सुनो, ये जो पाखंडी हैं सब भ्रम में भूले हुए हैं। मैंने इनको कितना समझाया, कितना कहा, किंतु ये नहीं मानते, के ये नहीं मानते हैं। सच तो यह है कि ये जो ईश्वर सहज साधना से मिल सकता है, इन लोगों ने उससे क्या बना दिया है, पाखंड और जो फालतू के धर्म के ढकोसले हैं उसमें केवल उसे उलझा दिया है। यानी जो ईश्वर हमें सहज रूप से मिल सकता है उसके लिए इस तरह के फालतू कार्य कर दिए हैं। तो इस तरह से हमने पूरे पदों को पढ़ लिया। अब इसका थोड़ा सा विशेष देख लीजिए, यानी इसका काव्यगत सौंदर्य देख लीजिए। लरी लरी घर घर, इन शब्दों में क्या है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। पीपर पाथर पूजन, साखी शब्द ही घर घर मंत्र इत्यादि जगहों पर अनुप्रास अलंकार की छटा दिखाई देती है। तो आशा करती हूँ आपको यह पाठ अच्छे से समझ में आया होगा। अब आप इसे घर पर पढ़ेंगे और दोहराएंगे। धन्यवाद।